Friends, welcome back to MiniStitch. Friends, आज हम छोटे बच्चों की कैप बनाएँगे बहुत ही सरल तरीके के साथ। इसका बहुत ही आसान तरीका मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। यहाँ पे मैंने 14 बाई 14 इंच के दो कपड़े के पीस लिए हैं। इनको फोर लेयर में फोल्ड कर लेंगे, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं। और दोस्तों, आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन के साथ में ऑन कर लें नोटिफिकेशन को। अब यहाँ पे हम जिधर से फोल्ड कॉर्नर है वहाँ से सेवन इंच पे मार्किंग कर रहे हैं। तो हम इसका यहाँ पे एक सर्कल बनाने वाले हैं। सेवन इंच पे मार्किंग करते हुए यहाँ पे हमने लाइन ड्रॉ कर ली है और इसके ऊपर से कट करेंगे तो हमारे पास एक सर्कल बन करके रेडी हो जाएगा। अब इस पे आप कहीं भी एक निशान लगा लीजिए और उसके दोनों साइड में सेवन इंच पे मार्किंग कर लीजिए। जैसे इधर आया सेवन, यहाँ पे निशान लगा लेंगे और फिर दूसरी साइड में भी सेवन इंच पे निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पे निशान लगा लेने के बाद अब हम इसमें प्लेट्स लगाना शुरू करेंगे। तो प्लेट्स लगाने के लिए जो हमने मार्किंग किया है पहले उसमें प्लेट्स लगाएँगे। ये जो दोनों साइड के बीच का एरिया है, केवल इसी में हमको प्लेट्स लगाना है। तो यहाँ पर जितना भी प्लेट्स का लगाएँगे उसका केवल आठ इंच तक हमको इसे लगाना है। इसका पूरा लेंथ एट इंच आना चाहिए और उसके बाद जितना भी एक्स्ट्रा बचा है उसमें हम प्लेट्स लगा लेंगे। और ये प्लेट्स लगाने के बाद इसका मेज़रमेंट आना चाहिए फोर्टीन इंच। तो इस प्रकार से हम इसमें पूरे में प्लेट्स लगाएंगे। और प्लेट्स लगा लेने के बाद यहाँ पे एक छोटा सा बुकरम का टुकड़ा लिया है फोर बाई सेवन इंच का, और इसको अर्ध चंद्रमा शेप में हम कट कर लेंगे दोनों साइड से 1.5 इंच पे, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं। हल्का राउंड देते हुए हमने मार्किंग कर लिया है और इसी के ऊपर से इसको कट कर लेंगे। इसको कट कर लेने के बाद में दो कपड़े के पीस लेंगे, जैसे हमने उसमें लिए थे, एक लाइनिंग के लिए और एक मेन फैब्रिक। इस पर एक आउटसाइड से अटैच कर लेने के बाद डबल करके स्ट्रिप अटैच कर लेंगे। तिरछा पट्टी लिया है ये ऊपर वाला, और यहाँ पे एक पाइपिंग शेप में हो जाएगा। एक्स्ट्रा कपड़े को अंदर की साइड से कट कर लेंगे। अब जो एट इंच के अलावा जो हमने प्लेट्स लगाई थी उनका सेंटर निकाल लेंगे, मार्किंग करेंगे उसके ऊपर और इस पर राइट साइड में इसको हम अटैच करेंगे। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं राइट साइड से ही अटैच कर रहे हैं इसको। इस पे अटैच कर लेने के बाद में ये जो निशान था एट इंच प्लेट्स वाला, उससे और दूसरी साइड तक एक स्ट्रिप अटैच करेंगे। इसका जो ऊपर का सिलाई आया है वो कवर हो जाएगा, लुक भी बहुत अच्छा आएगा। और फ्रेंड्स, आपको अगर वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड सर्किल में ज़रूर शेयर कीजिएगा। अब यहाँ पे इसको अटैच कर लेंगे, इसको उल्टी साइड से रॉन्ग साइड से अटैच करना स्टार्ट करेंगे।
और राइट साइड में मोड़ करके इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा देंगे। और फ्रेंड्स कमेंट करके भी बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। अब इधर राइट साइड में इसको मोड़ लेना है और टॉप स्टिच लगा देना। कुछ इस प्रकार का इसका फ्रंट का लुक आएगा। यहाँ तक कंप्लीट हो गया। अब हम इसका बैक साइड का जो वो बांधने वाला पट्टी रहता है वो वाला अटैच करेंगे। दोनों साइड में आप seven to eight inch extra रख लीजिए स्ट्रिप को और डबल करके यहाँ से यहाँ तक अटैच कर दीजिए। राइट साइड में टर्न करके टॉप स्टिच लगा दीजिए। यहाँ पे इसको डोरी की तरह सिलाई लगा लेंगे। तो कुछ इस प्रकार का इसका लुक आएगा। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अच्छी लगी है तो खूब सारा लाइक ज़रूर दीजिएगा इसको और शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा।